नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, पुस्तक समीक्षा कार्यक्रम में आपका एक बार फिर से स्वागत। लाई हूँ एक उपन्यास, अमावस्या में खिला चाँद। आप देख सकते हैं और इसके रचयिता हैं लाजपतराय गर्ग। तो दोस्तों, आज मैं इस पुस्तक के बारे में चर्चा करूंगी। पेपर बैग में है, 2023 में प्रकाशित हुआ है और बोधि प्रकाशन जयपुर से आया। पृष्ठ 127, मूल्य 150। परिचय देना चाहूँगी लाजपत जी के बारे में। ये मूलतः उपन्यासकार हैं। इन्होंने एमए अंग्रेजी और एमए हिंदी किया है। ये पूर्व अतिरिक्त आबकारी एवं कराधान आयुक्त हरियाणा सरकार हैं। छह उपन्यास आ चुके हैं और अनेक पुरस्कार जीत चुके हैं। यह पुस्तक इन्होंने समर्पित की है श्रद्धेय डॉक्टर लाल चंद गुप्त मंगल जी को। और उसके बाद इन्होंने आत्मकथन में क्या लिखा है, इन्होंने लिखा है कि आभासी दुनिया के निरंतर बढ़ते प्रभाव तथा नैतिक मूल्यों के निरंतर ह्रास के कारण समाज में पवित्र रिश्तों की गरिमा बड़ी तीव्रता से लुप्त होती जा रही है। मित्रता पारिवारिक रिश्तों से अलग एक ऐसा मानवीय रिश्ता है जिसमें व्यक्ति की मित्र से कोई अपेक्षा नहीं होती, फिर भी उसके सुख दुख से व्यक्ति प्रभावित होता है और अपने सामर्थ्य अनुसार उसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करता है। आगे इन्होंने कहा है मित्रता एक श्रेष्ठ मानवीय गुण है। उसके बाद इन्होंने यह बताया है कि यह उपन्यास इन्होंने इसी को मद्देनजर रच रखते हुए रचा है। और उसके बाद भूमिका लिखी है डॉक्टर मनोज भारत हैं, महामंत्री अखिल भारतीय साहित्य परिषद हरियाणा। इन्होंने भूमिका में बताया है कि इस उपन्यास की कथा वस्तु पूर्णतः सामाजिक पारिवारिक है। लेखक भौतिकता की चकाचौंध से खोखले होते पारिवारिक संबंधों का उल्लेख करते हुए उन पर मरहम लगाने का प्रयास करता है। उसके बाद इन्होंने एक और भी बताया है कि इसमें किसी भी पात्र के नाम में कहीं भी जाति कुल या उसके सूचक किसी भी उपनाम का कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया। आगे कहते हैं कि यदि हम एक सच्चे समरस समाज की स्थापना करना चाहते हैं तो सबसे पहले यह संकल्प लेखकों को लेना होगा। वसुधैव कुटुंबकम का बीज वपन करते हुए कथा को विस्तार प्रदान करता है यह है उपन्यास।
तो मित्रों, यह तो थी भूमिका। अब मैं बात करती हूँ समीक्षा की। यह उपन्यास 21 अंकों में सिमटा सामाजिक उपन्यास है। विपरीत लिंगी मित्रता सदियों से चली आ रही है, बस दृष्टिकोण बदल गए हैं। नैतिक मूल्यों के ह्रास के कारण विशुद्ध मित्रता को गंदी दृष्टि से देखा जाने लगा है। जरूरी नहीं हर मित्रता दैहिक स्तर पर हो। कृष्ण द्रौपदी की मित्रता इसकी मिसाल है। लाजपत राय जी ने इसके माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि स्त्री पुरुष यदि अपने मन की लगाम को कसकर थामे रहें तो एक पाक रिश्ता सुखदाई हो सकता है। स्त्री पुरुष ही सच्चे अर्थों में एक दूसरे के सच्चे मित्र होते हैं। मित्रता में खोट नहीं होना चाहिए दोस्तों, नियत में खोट होता है तभी मित्रता दूषित होती है। इसमें कथानक धीरे धीरे आगे बढ़ता है। प्रवीर कुमार मुख्य पात्र हैं, शीतल के साथ संबंध को अंत तक निभाते हैं। मुझे भी पढ़कर ऐसा लगा शुरू में कि ज़रूर कलुषित आगे मित्रता हो जाए, क्योंकि देखिए दोस्तों, हम लोग समाज में रहते हैं और हम समाज से प्रभावित होते हैं। हमारे अंदर एक शक पैदा हो गया है। हम किसी भी स्त्री पुरुष को साथ देखते हैं, हमें लगता है ज़रूर कोई ना कोई बात है इनमें। तो ऐसा ही मुझे भी शुरू में ऐसा लगा, लेकिन मैंने अंत तक पढ़ा, मुझे इतनी अच्छा अनुभव हुआ कि इन्होंने एक दिशा दिखाई है समाज को कि स्त्री पुरुष सच्चे और अच्छे मित्र हो सकते हैं, बस एक ही शर्त है कि दोनों के मन में विकार ना आए। और इसमें वही मुख्य पात्र जो प्रवीर हैं, वे अपनी पत्नी को भी मित्रता की पवित्रता का विश्वास दिला देते हैं। प्रोफेसर दर्शन जैसे लोगों की गंदी नज़र ही पवित्र मित्रता को कलुषित करने से नहीं चूकती। हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे हैं प्रोफेसर दर्शन जैसे लोग। इसके बाद इन्होंने इसमें रक्तदान जैसे सामाजिक महत्व के विषय को भी उठाया है। शिमला यात्रा का भी वर्णन है, बड़ौक कस्बे का भी जिक्र है। मैं स्वयं भी वहाँ गई हूँ, एक दिन ठहरी भी हूँ बड़ौक में। और इसके बाद इन्होंने कॉलेज के यूथ फेस्टिवल का भी वर्णन किया है। मानसिक रूप से दिव्यांग युवा की मनस्थिति बताई है जो वास्तविकता के बहुत करीब है। यह आवश्यक भी है क्योंकि इससे पाठक को उनके मन मस्तिष्क में चल रहे भावों विचारों का पता चलता है। पवित्र रिश्ते दोस्ती को केंद्र में रखकर यह उपन्यास रचा गया है। बस पृष्ठ 25 पर रोमन लिपि में लिखा है, एक दो पंक्तियां हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये देवनागरी लिपि में ही लिखा जाना चाहिए। और एक जगह बंटी नामक पात्र है, उसकी जो आ, लिखा गया बंटी, उसमें ब के ऊपर चांद बिंदु लगाया गया है, जो गलत है, वो बटी हो जाएगा। और इसके अतिरिक्त भाषा सरल है, प्रवाहमयी है। एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी, जो इसकी मूल कथा है मित्रता, उसका विस्तार थोड़ा सा इन्होंने कम किया है, संकुचित किया है, जबकि बाकी जो साथ साथ उपकथा जिसे कहते हैं आप, वो चलती हैं, उस पर काफ़ी ज़ोर दिया गया है। जैसे यात्रा वृत्तांत, वो एक वो एक ऐसा हिस्सा था, मुझे लगता है कि सिर्फ इसलिए बढ़ाया गया यात्रा को ताकि या कथा को आगे बढ़ाया जा सकता है, जबकि मूल कथा वो पचास प्रतिशत से कम हो गई है थोड़ी। कायदे से होना है, जब हम उपन्यास लिखते हैं दोस्तों तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि काट छाट करनी पड़ती है, अनावश्यक विस्तार नहीं होता इसमें। पाठक जब पढ़ते हैं तो वो जल्द से जल्द कथा के बारे में जानना चाहते हैं, कथा से जुड़ी हुई बातों के बारे में। यदि आप इधर उधर की बातों को उसमें अनावश्यक रूप से जोड़ेंगे तो पाठक को ऊब पैदा होने लगती है। तो इसमें थोड़ा सा इससे बचना चाहिए और काट छाट ज़रूर करना चाहिए और विस्तार करना चाहिए, क्योंकि अगर ये चाहें लाजपत राय जी तो इसका एक दूसरा भाग आने वाले समय में ले सकते हैं, क्योंकि लघु उपन्यास है और अगर इसके बाद आगे कहानी बढ़ाएंगे तो ये संपूर्ण होगा ये उपन्यास, यदि ये चाहें तो। इसका अंत प्रभावशाली है, अप्रत्याशित है, जो सच में उपन्यास की सफलता का कारण है। तो दोस्तों ये तो थी उपन्यास की समीक्षा। मैं आपके लिए कुछ अंश पढ़ना चाहूँगी। शुरुआती में, शुरुआत में इन्होंने कैसे लिखा कि शुरुआत दौर में एक पंक्ति में बनी कई सरकारी इमारतों में से एक में स्थित उच्च शिक्षा विभाग के मुख्यालय में पदस्थ उच्च पदाधिकारी प्रवीर कुमार ने अपने कक्ष में आकर अपनी मेज पर रख, पहले से रखी फाइलों में से एक फाइल उठाई। अभी वह उसमें लिखी दफ्तरी टिप्पणियों का अवलोकन करने लगा ही था कि उसके पीए राजेंद्र ने डाक का फोल्डर उसके समक्ष रख दिया। डाक में सबसे ऊपर एक अंतर्देशीय पत्र रखा था जो उसके नाम था। इस तरह से ये शुरुआत हुई है। और अंत में भी मैं एक दो पंक्तियाँ पढ़ना चाहूँगी। शीतल सिर झुकाए वहाँ से उठकर मम्मी के पास चली गई। पीछे पीछे प्रवीर कुमार ने आकर सारी बात मुक्ता को बताई। शीतल व्हील चेयर पर बैठी अपनी मम्मी के गले लग गई, उसकी रुलाई फूट पड़ी। और अंतिम पंक्ति है, कान्हा आज हमारे बीच नहीं है, यदि होता तो उसे भी खुशी होती, कहते हुए मुक्ता के भी आंसू बह निकले। तो ये था अंत। तो मित्रों, उपन्यास एक अलग विधा है, एक रोचक विधा है, जिससे पाठक अंत तक बंधे रहते हैं। बस ये ध्यान रखना चाहिए कि पाठक कहीं बोर ना हो जाए।
तो उपन्यास का जो उद्देश्य था वह सफल हुआ और मैं एक बार फिर लाजपत जी को बहुत बहुत बधाई देती हूँ। धन्यवाद। तो दोस्तों धन्यवाद। कैसा लगा आपको ये कार्यक्रम? कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों। और आप देख सकते हैं मेरे ये दो उपन्यास आप ऑनलाइन खरीद कर पढ़ सकते हैं। शुक्रिया, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ।